एक स्टडी के मुताबिक हर साल जितने स्टूडेंट्स बोर्ड एग्जाम्स देते हैं, उनमें से 60 परसेंट स्टूडेंट्स को मैथ पसंद ही नहीं होता। मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे ज़्यादातर बच्चे डरते हैं और उन्हें मैथ्स बिल्कुल समझ नहीं आती। लेकिन नंबर तो लाना ही है, कैसे भी पास तो होना ही है। तो क्या किया जाए? किस तरह आप मैथ्स को अच्छे से समझ सकते हो? आज का वीडियो इसी बारे में होने वाला है। लेकिन शुरू करने से पहले मैं ये बता दूँ कि सबसे ज़रूरी है कि पहले आप अपना माइंडसेट चेंज करो। ये मत सोचो कि मैं तो मैथ्स में कभी अच्छा कर ही नहीं सकता। काफ़ी बच्चों को यह लगता है कि या तो आप मैथ्स में बचपन से अच्छे होते हो, आपके अंदर चुटकियों में कोई भी मैथ्स प्रॉब्लम सॉल्व करने का टैलेंट होता है, या फिर आप मैथ्स में अच्छे नहीं होते और कभी बन भी नहीं सकते। ये सच नहीं है दोस्तों, मैथ्स एक स्किल है और हर कोई इसे सीख सकता है। और जो पाँच बातें आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, अगर आप उन्हें फॉलो कर लोगे ना तो आपकी मैथ्स डेफिनेटली अच्छी हो जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि आज फिर ज़बरदस्त वैल्यू ऐड करेंगे आपकी लाइफ में। So let's begin. Number five, start with easy problems. अपनी book how to solve it में मैथमेटिशियन जॉर्ज पोलिया ने एक बड़ी कमाल की बात कही थी कि if you can't solve a problem then there is an easier problem that you can solve, find it. यानी अगर आप मैथ्स की कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पा रहे, वो आपको बहुत डिफ़िकल्ट लग रही है, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम भी होगी जो उससे थोड़ी इजी हो, उस प्रॉब्लम को फाइंड करो। सिंपली वो ये कहना चाह रहे हैं कि शुरुआत थोड़ी आसान प्रॉब्लम से करो। अगर आपको मैथ्स अच्छे से समझ नहीं आती है तो आर डी शर्मा लेके मत बैठ जाओ, शुरुआत किसी इजी बुक से करो, जैसे एनसीईआरटी। शुरुआत भले ही छोटी हो लेकिन शुरुआत करो। अगर सोचोगे कि मेरे अंदर सीधा बड़े डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम सॉल्व करने की बुद्धि आ जाएगी तो ये भूल जाओ। जब कोई बच्चा बड़ा हो रहा होता है तो वो पहले घुटनों पर चलना सीखता है, फिर पैरों पर चलता है और फिर एक दिन वो भागना दौड़ना भी शुरू कर देता है। उसी तरह आपको भी पहले थोड़ा कम डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, इससे आपका कॉन्फिडेंस और अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, फिर आप और डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम्स की तरफ़ बढ़ सकते हो। नंबर फोर, पहले कॉन्सेप्ट के बेसिक्स को क्लियर करो। जैसे अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बच्चे का एग्जाम्पल दिया था ना कि कैसे बच्चा पहले घुटनों पर चलता है, फिर पैर से और फिर वो भागना दौड़ना शुरू करता है। उसी एग्जाम्पल से एक बात और समझने वाली है। मान लो अगर अभी बच्चे को ढंग से पैरों पर चलना नहीं आता और वो एकदम से भागने की कोशिश करेगा तो क्या होगा, वो बच्चा मुँह के बल जमीन पर गिरेगा। और यही बात आपकी मैथ्स पर भी लागू होती है। अगर अभी आपको मैथ्स के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है, आपको बेसिक नॉलेज ही नहीं है और आप एकदम से एडवांस लेवल के प्रॉब्लम सॉल्व करने का सोचोगे तो क्या होगा, वही होगा जो उस बच्चे के साथ हुआ। इसीलिए पहले हर कॉन्सेप्ट की बेसिक नॉलेज ले लो मेरे भाई। किसी सब्जेक्ट की बेसिक नॉलेज वो होती है जो आपको क्लास एट्थ तक मिलती है। जैसे मैथ्स में आपको addition, subtraction, division, multiplication, probability, decimal, geometry, fraction, statistics, linear equation, quadratic equation, ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट्स में आ जाता है। तो अगर आपको एडवांस लेवल के प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं तो ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर होने चाहिए। अगर नहीं आते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इंटरनेट का टाइम है यार, आसानी से किसी भी कॉन्सेप्ट का फ्री ऑनलाइन वीडियो कोर्स देख सकते हो। जिस दिन आपने इस वजह वाले बॉक्स को टिक कर लिया, समझो आधी जंग आपने वहीं जीत ली।
जब मैं अपने स्कूल में पढ़ रहा था तो मेरे पास पढ़ने का एक स्ट्रॉन्ग रीजन था कि चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे इस साल अपनी क्लास में टॉप करना ही है। और इसी स्ट्रॉन्ग रीजन की वजह से मैं दूसरों से ज़्यादा मेहनत कर पाया और क्लास में टॉप किया। तो अभी क्लास में टॉप होने की बात चल ही रही है तो मैं आपको बताना चाहूँगा ओसवाल बुक्स की क्वेश्चन बैंक्स के बारे में। दोस्तों, ओसवाल का नाम तो आपने पहले भी ज़रूर सुना होगा। एक रेप्यूटेड ब्रांड है, हर साल लाखों बच्चे इनकी बुक्स खरीद कर अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं। इस साल भी ओसवाल 2023 टू 24 के लिए क्लास सिक्स, सेवेंथ और एट के लिए लेकर आया है one for all question banks. Oswal की क्वेश्चन बैंक्स की खास बात यह है कि ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार फुल्ली अप टू डेट है। यानी इनकी क्वेश्चन बैंक्स में आपको एनसीईआरटी बुक्स का लेटेस्ट अपडेटेड सिलेबस देखने को मिलता है। ओसवाल की क्वेश्चन बैंक्स में आपको सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा बनाए गए रिवीजन नोट्स और माइंड मैप्स देखने को मिलते हैं, जिनकी मदद से आप एग्ज़ाम का तगड़ा रिवीजन कर सकते हो और आपको अलग से एक्स्ट्रा नोट्स बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ओसवाल की इन बुक्स में आपको 1600 से भी ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस और एक्टिविटी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो वेट किस चीज़ का कर रहे हो? अगर आपको भी इस साल अपने क्लास में टॉप करना है तो अभी ओसवाल की क्वेश्चन बैंक्स खरीदो। सभी क्वेश्चन बैंक्स पर अभी पांच परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, उसका फ़ायदा उठाओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी चेक करो। तो बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ़। Number three, find a good tutor. Math हो या कोई और सब्जेक्ट, अगर उसमें आप वीक हो तो सब्जेक्ट को स्ट्रांग बनाने का सबसे एवरग्रीन और ट्राइड एंड टेस्टेड तरीका है ट्यूशन। देखो, जब कोई बच्चा किसी सब्जेक्ट में वीक होता है तो उसके माता पिता अक्सर उसकी ट्यूशन लगवा देते हैं और ट्यूशन से फ़ायदे भी होते हैं। मैंने ऐसे कई बच्चों को देखा है जो पहले मैथ्स में वीक थे, उन्हें ना तो मैथ्स समझ में आती थी और ना ही उन्हें पढ़ना पसंद था, लेकिन जैसे ही उन्होंने ट्यूशन ज्वाइन की उन्हें थोड़े दिनों बाद मैथ्स पढ़ने में मजा आने लगा और उन्हें मैथ्स समझ भी आने लगी। ज्यादातर बच्चे अपने टेंथ और ट्वेल्थ में ट्यूशन पढ़ते ही पढ़ते हैं, क्योंकि ये एक प्रूवन तरीका है किसी भी सब्जेक्ट में अच्छे नंबर लाने का। ट्यूशन का एक फायदा ये भी होता है कि आप टीचर से पर्सनली अपने डाउट पूछ पाते हो, जबकि स्कूल में टाइम कम होता है तो टीचर अपने अकॉर्डिंग ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स लगवाते हैं। लेकिन ट्यूशन में ऐसा नहीं होता, आप कितनी बार चाहो उतनी बार अपने डाउट्स पूछ सकते हो। और अगर आप किसी ऐसे ट्यूशन टीचर को ढूंढ लेते हो जिसका मैथ्स पढ़ाने का स्टाइल थोड़ा इंटरेस्टिंग है, तो आपको मैथ्स पढ़ने में भी मजा आ जाएगा, क्योंकि मैथ्स असल में इंटरेस्टिंग होती है, लेकिन स्कूल्स में ज्यादातर टीचर्स उसको ऐसे पढ़ाते हैं कि वो बिल्कुल बोरिंग लगने लग जाती है। तो अगर आप कोई ऐसा टीचर ढूंढ पाओ जो maths को इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाता हो, तो ये आपके लिए और भी अच्छा होगा। Number two, learn all the formulas. Maths का पूरा गेम फॉर्मूलाज का ही है। अगर आप क्वेश्चन को पढ़कर ये समझ सकते हो कि इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा और वो फॉर्मूला आपको याद है, तो आपका 80 टू 90 परसेंट काम यही हो जाएगा। इसीलिए मैथ्स में फॉर्मूला याद करना सबसे जरूरी चीज है और अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो ये टिप आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, अगर आपको सभी फॉर्मूले अच्छे से आते हैं तो अगर आपने मान लो ज्यादा पढ़ाई नहीं भी की तो भी आप एग्जाम में पासिंग मार्क्स तो ले ही आओगे, क्योंकि अगर आपने क्वेश्चन पेपर में हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है और सही फॉर्मूले का यूज किया है तो भले ही आपका सॉल्यूशन रॉन्ग ही क्यों ना हो, तब भी हो सकता है कि एग्जामिनर आपको फॉर्मूले का एक नंबर दे दे। और देखा जाए तो अगर आप सही फॉर्मूले का इस्तेमाल करोगे ना तो आपका सॉल्यूशन गलत होने का चांस बहुत ही कम है। इसलिए फॉर्मूले याद करना सबसे ज्यादा जरूरी है।
अब जिन लोगों को फॉर्मूले याद नहीं होते, उनके लिए मेरे पास कुछ टिप्स हैं। टिप नंबर वन, सभी फॉर्मूलों की एक अलग से नोटबुक बना के रख लो और एग्ज़ाम के जस्ट पहले सभी को एक बार रिवाइज कर लो। टिप नंबर टू, जो सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, उनकी एक फ़ोटो लेकर उनको अपने फ़ोन का वॉलपेपर बना लो। इससे आपको वो फॉर्मूले बार बार दिखते रहेंगे, जिससे फिर वो फॉर्मूले आपको अच्छे से याद हो जाएँगे। Number one, self study is most important. अगर आप ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ 30 से 40 मिनट भी हर दिन मैथ्स पढ़ने में लग जाओ तो कुछ महीने में आप अपने मार्क्स को कम से कम 20 परसेंट तक बढ़ा सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि जो लोग मैथ्स में वीक होते हैं, वो उसकी प्रैक्टिस खुद से करते ही नहीं। बस जितना स्कूल में बताया जाता है उतना ही पढ़ते हैं। और बात सिर्फ़ मैथ्स की नहीं है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, आप उसमें वीक तभी होगे जब आप उसको पढ़ोगे ही नहीं, उसकी प्रैक्टिस ही नहीं करोगे। कोई भी मैथमेटिशियन पैदा नहीं होता, बल्कि एक इंसान रेगुलर प्रैक्टिस करके हज़ारों लाखों प्रॉब्लम सॉल्व करके मैथमेटिशियन बनता है। तो अगर आपको मैथ्स में अच्छा बनना है या फिर सिर्फ़ एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाने हैं, मैथ्स की रेगुलर प्रैक्टिस करो। कोई ट्रिक काम नहीं आने वाली अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि दिन में आठ घंटे पढ़ो। अगर हर दिन बस आधा एक घंटा फुल फोकस से दे दो, तीन प्रॉब्लम्स भी लगा लो, तो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट दिखने लगेगा। इसीलिए सेल्फ स्टडी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्कूल में टीचर के प्रेशर से हर बच्चा पढ़ता तो है, लेकिन घर आकर आप कितना पढ़ते हो, कितनी प्रॉब्लम्स लगाते हो, कितने फॉर्मूले याद करते हो, ये चीज़ ज़्यादा मैटर करती है। इसलिए अगर सच में अपनी मैथ्स अच्छी करना चाहते हो तो हर दिन मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व करने की प्रैक्टिस ज़रूर करो। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। मैं अपने सभी पॉइंट्स को समराइज किए देता हूँ। Number five, start with easy problems. शुरू में हो सकता है कि आप एडवांस लेवल की प्रॉब्लम्स को ना सॉल्व कर पाओ, इसलिए थोड़ी इजी प्रॉब्लम से शुरुआत करो ताकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़े और आपको पढ़ने में मजा भी आए। नंबर फोर, पहले कॉन्सेप्ट के बेसिक्स क्लियर करो। जिस तरह एक बच्चा पहले घुटनों पर चलना सीखता है, फिर पैरों पर धीरे धीरे चलता है और एक दिन वो दौड़ना भागना भी शुरू कर देता है। लेकिन अगर किसी बच्चे को ढंग से चलना भी ना आता हो और वो एकदम भागने की कोशिश करे तो वो मुँह के बल गिरेगा। उसी तरह अगर आपके बेसिक्स अभी क्लियर नहीं है और आप एडवांस लेवल के प्रॉब्लम सॉल्व करने जाओगे तो वो सॉल्व नहीं होंगे। इसलिए सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स की डीप नॉलेज लो। Number three, find a good tutor. एक अच्छा टीचर एक खराब स्टूडेंट को भी सही रास्ते पर ला सकता है। इसलिए अगर आपको कोई ऐसा टीचर मिलता है जो मैथ्स की अच्छी नॉलेज रखता हो और बढ़िया तरीके से मैथ्स पढ़ाता हो, तो आप उनसे ट्यूशन ले सकते हो। ट्यूशन लेने का फ़ायदा यह होता है कि आप पर्सनली टीचर से अपना हर डाउट पूछ सकते हो, तो ट्यूशन लगवा लो, उससे बहुत हेल्प मिलेगी। Number two, learn all the formulas. Maths का पूरा कॉन्सेप्ट ही फॉर्मूलाज के ऊपर बेस्ड है। अगर आपको फॉर्मूले अच्छे से याद होंगे तो आपको क्वेश्चन पढ़ते ही समझ में आ जाएगा कि यहाँ कौन सा फॉर्मूला लगेगा, और सही फॉर्मूला लगाओगे तो आपका आंसर गलत भी नहीं होगा। लेकिन उसके लिए पहले फॉर्मूला याद करना जरूरी है, इसलिए फॉर्मूले की अपनी एक अलग नोटबुक बना लो जिसे हमेशा साथ रखो और जब टाइम मिले तो फॉर्मूले याद कर लो। Number one, self study is most important. School और ट्यूशन में पढ़ने के बाद भी सेल्फ स्टडी को आप निग्लेक्ट नहीं कर सकते। खुद से भी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है ताकि आपको पता चले कि आप कितने पानी में हो। इसीलिए डेली ज्यादा नहीं, तो बस एक घंटा ही सही, लेकिन मैथ्स की प्रैक्टिस ज़रूर करो। अगर हर दिन प्रैक्टिस करोगे तो कुछ महीनों में ही आपको इंप्रूवमेंट दिखने लग जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करो जिनकी मैथ्स वीक है, ताकि वो भी अपनी मैथ्स अच्छी कर पाए। अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, ये हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइए। और ऐसी ही गजब की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care, love you all and all the best.